नमस्कार मित्रो स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में और अभी तक ये चैनल को अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिएगे लाल बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजे और आने वाली वीडियो का लाब उठाईए जाओ ये जलर हुआ दू कई भार लोगों के फों आते हैं कि इसका सायरन बजता ही रहता है तो इसका सायरन कैसे सेट करें है अपके पास कोई भी कंपनी का मशीन हो तो इसके पीछे जो लाल कलर का वायर आप निकालो वो फेंसिंघ टार में लगा दीजे काले कलर का वायर आप जो निकालो वो अर्थिंग कर दीजे फिर आप मशिन जैसे ही चालू करेंगे तो साइरन बजने लगेगा देखिए आपको चालू करके बेखाता हूँ दीरे दीरे से आपको इस साइरन कम करना है देखिए और जो भी पोजिशन पर बंद हो जाए माल लिजे कि मेरा दो वा तीन के बीच में ये साइरन बंद हो गया है तो उस पर आपको सेट कर देना है उसके बाद कोई टच करेगा तब ही ये साइरन बजेगा तो बिल्कुल वैसे आपको सेट करना है तो आशा रखते हैं आपको यह समझ में आ गया होगा सबसे पहले connection कर देना है जैसे machine चालू करेंगे, siren बजने लगेगा फिर इसको दीरे-दीरे-दीरे से कम करना चाहिए याद रही है कि यह 0 पे नहीं होना चाहिए लाकि कोई भी position पे यह set होगा जितना वो area पे उपर depend होता है जितना area जादा होगा उसके हिसाब से होगा 0 पे नहीं होना चाहिए इसको ऐसे set करना है तो आचा रखते हैं कि वीडियो आपको काफी helpful और मदद रूप रह होगा ऐसे नएने वीडियो देखने के लिए हमारी यूटूब चनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले वीडियो का लाब उठाईए जय हिन